एक गलती ऐसी जो आपको खाद्य सुरक्षा से वंचित रख सकती है, चाहे आप खाद्य सुरक्षा के लिए एलिजिबल ही क्यों ना हो। चलिए उसके बारे में पहले बात करते हैं। आप सभी को ये तो अच्छे से पता होगा कि राजस्थान में लगभग ऐसे परिवार है जिनकी जन आधार कार्ड में कितनी इनकम लगी है उन्हें पता नहीं है, यानी सही से उनकी इनकम जन आधार कार्ड में दर्ज नहीं की गई है। और जो खाद्य सुरक्षा का क्राइटेरिया है वो ये है कि अगर किसी परिवार की वार्षिक आय एक लाख से अधिक होती है तो वो खाद्य सुरक्षा से वंचित रह जाएगा, यानी कि उसे खाद्य सुरक्षा का लाभ नहीं दिया जाएगा। अब लोग क्या कर रहे हैं कि बिना जन आधार कार्ड को चेक किए डायरेक्ट ही खाद्य सुरक्षा में अप्लाई कर रहे हैं। वो सोच रहे हैं हम खाद्य सुरक्षा के लिए एलिजिबल है, लेकिन बहुत सारे लोगों के जन आधार कार्ड में इनकम एक लाख से ज़्यादा की हुई है, यानी उन्होंने नहीं किया लेकिन नियमित धारक ने या फिर किसी भी गलती की वजह से वहां पर एक लाख से ज़्यादा इनकम हो रही है सभी सदस्यों की, तो इस वजह से उनके फॉर्म भी रिजेक्ट हो रहे हैं। तो अगर आपके जन आधार कार्ड में भी आपके पूरे परिवार के सदस्यों की इनकम एक लाख से अधिक होती है तो आपको खाद्य सुरक्षा का लाभ नहीं मिलेगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट किया जा सकता है या फिर आपसे दोबारा करेक्शन के लिए बोला जा सकता है। तो आप पहले जन आधार कार्ड को जरूर चेक करें। जब आप खाद्य सुरक्षा का फॉर्म भरे तो आप एक बार ये जरूर चेक कर लें कि आपके जन आधार कार्ड में आपके पूरे परिवार की इनकम कितनी हो रही है, यानी कि किस सदस्य की कितनी इनकम जन आधार कार्ड में अपडेट की गई है। तो दोस्तों ये एक बड़ी गलती है जो ज़्यादातर ई धारक कर रहे हैं, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। आप अगर खाद्य सुरक्षा का फॉर्म भरवाओ या फिर खुद भरो तो एक बार जन आधार कार्ड जरूर चेक कर लेना। अब एक ऐसी जानकारी है जो आपको खाद्य सुरक्षा में जोड़ सकती है। बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि हम कौन सी category से खाद्य सुरक्षा में जुड़ें। अगर हम किसी भी category का चुनाव करते हैं तो उससे संबंधित डॉक्यूमेंट देना होगा, तो किस category में कौन सा डॉक्यूमेंट दे। अब चलिए मैं इसके बारे में आपको बताता हूं। अब यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं किसानों की। अगर आप किसान हो और अगर आपके पास दो हेक्टेयर से कम जमीन है तो आप लघु या सीमांत किसान की category से आवेदन कर सकते हैं। इसमें आपको संबंधित डॉक्यूमेंट में जमाबंदी लगा देनी है और साथ में पटवारी की रिपोर्ट भी करवा लेनी है। रिपोर्ट कहाँ पर करवानी है उसके बारे में मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखा है ऑफलाइन फॉर्म वाला, वो वीडियो आप देखकर समझ सकते हो, तो वो आपको करवा लेना है अगर आप लघु या सीमांत किसान हो तो। अब अगर आप लघु या सीमांत किसान नहीं हो लेकिन किसान हो और आपके पास जमीन नहीं है तो आप भूमिहीन किसान वाला वो ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो और उसके बाद पटवारी की रिपोर्ट करवा सकते हो और उसके माध्यम से आप khadya Suraksha Yojana में जुड़ सकते हो। अगली जो category है वो ये है कि अगर आपने 2009 या फिर 10 के बाद किसी भी एक साल में 100 दिन मनरेगा में कंप्लीट किए हैं तो आप आसानी से khadya Suraksha Yojana का लाभ ले सकते हैं। अगर आपने कंप्लीट किए हैं तो जिस वर्ष आपने 100 दिन कंप्लीट किए थे वो लिस्ट आपको निकाल लेनी है और उस पर आपको ग्राम विकास अधिकारी अर्थात ग्राम सेवक की रिपोर्ट करवानी होगी और ग्राम सेवक की रिपोर्ट आपको फॉर्म पर भी करवानी है। ऑफलाइन फॉर्म कैसे भरना है उस वीडियो में इसके बारे में मैंने कंप्लीट डिटेल में बताया है, तो इस तरह से भी आप khadya Suraksha Yojana में जुड़ सकते हो। अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि अगर कोई पेंशनधारी है तो उनका क्या डॉक्यूमेंट लगाए, तो आप पेंशन के पीपीओ नंबर वाला वो डॉक्यूमेंट लगा सकते हो। इसी के साथ आय प्रमाण पत्र लगाना जरूरी है, क्योंकि आय प्रमाण पत्र ये दिखाता है कि आपके परिवार की वार्षिक आय कितनी है। और जो खाद्य सुरक्षा है उसमें क्राइटेरिया रखा गया है कि एक लाख से जिनकी ज्यादा इनकम होगी उन्हें खाद्य सुरक्षा में नहीं जोड़ा जाएगा, तो आय प्रमाण पत्र तो लगाना जरूरी है, तो आप आय प्रमाण पत्र भी जरूर लगाएं। अब यहाँ पर एक category है श्रमिकों की, और इससे संबंधित बहुत सारे comment भी आ रहे हैं, क्या ई श्रम कार्ड धारी खाद्य सुरक्षा में जुड़ सकते हैं? तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं, ई श्रम कार्ड धारी कोई भी व्यक्ति खाद्य सुरक्षा का लाभ नहीं ले सकता।
हाँ, अगर आपके पास वो श्रमिक कार्ड है, जो राजस्थान में श्रमिक कार्ड बनाए गए थे निर्माण श्रमिकों के, अगर आपके पास वो श्रमिक कार्ड है तो आप खाद्य सुरक्षा का लाभ ले सकते हो। लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है, जब राजस्थान में ये श्रमिक कार्ड बनाए जा रहे थे तो बहुत सारे लोगों ने ये श्रमिक कार्ड बनवा लिए थे, जबकि वो श्रमिक थे ही नहीं, वो किसान थे या फिर कोई और काम करते थे, लेकिन ई मित्र पर जाकर किसी भी तरह से उन्होंने वो श्रमिक कार्ड बनवा लिए थे। तो अगर आपके पास ऐसा श्रमिक कार्ड है और आप श्रमिक नहीं हो, आप कोई और काम करते हो, तो आपको आगे चलकर दिक्कत आएगी। अगर आप निर्माण श्रमिक हो और अगर आपके पास श्रमिक कार्ड है तो ही आप इस category से खाद्य सुरक्षा के लिए अप्लाई करें, अन्यथा आप ऐसा ना करें। अगर आप निर्माण श्रमिक नहीं हो और अगर आपने गलत तरीके से वो श्रमिक कार्ड बनवाया है और अब अगर आप उस कार्ड के आधार पर खाद्य सुरक्षा का लाभ लेना चाहते हैं तो आज नहीं तो कल आपको दिक्कत जरूर आएगी। अगर आपने वो श्रमिक कार्ड सही तरह से बनाया है तो आप वो खाद्य सुरक्षा का लाभ ले सकते हैं। ये category भी सबसे अच्छी है, बहुत सारे लोगों के पास श्रमिक कार्ड है, जो भी व्यक्ति श्रमिक कार्डधारी है वो ये लाभ ले सकते हैं, यानी कि खाद्य सुरक्षा का लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद यही है कि आप खाद्य सुरक्षा में जब भी अप्लाई करें तो एक बार चेक जरूर कर लें कि आपके जन आधार कार्ड में इनकम सही से अपडेट है या नहीं, नहीं तो आगे चलकर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है, चाहे आपने उस फॉर्म के लिए कितनी भी मेहनत क्यों ना की हो। बाकी अगर आपको आज के वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, share करिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसी के साथ अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप बेझिझक comment में बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।